Friends, mostly हम यह देखते हैं कि जो छोटे बच्चे होते हैं या जो बुज़र्ग होते हैं वो अपना address, name और अपने family members का mobile number नहीं बता पाते हैं कल रात में यह incident हुआ कि मेरी mom miss हो गई थी and she was unable to give her mobile number and address to someone तो इस इस्तिदी में क्या होता है कि हमको धूनना मुश्किल होता है आजकल biometric है लेकिन हर जगे वो facility अविलिबल नहीं होती इसके लिए मैं help me capsule बनाना जा रहा हूं इस help me capsule में मैंने इनका address, नाम, पता और दोस्तों के mobile numbers लिख दिये हैं ताकि अगर मैं phone नहीं उठाओं तो मेरे friends उठा लें इसके लिए हम क्या करेंगे बेकार सा paint यूज करेंगे यह pen यह नीचे से open होता है इसको हम यहां से cut कर लेंगे इस तरह से यह cut हो गया और cut करके हम इसकी cavity के अंदर यह address tag जो है roll बना करके डाल देंगे इसको हमने cello tape से properly wrap कर लिया है ताकि यह water resistant हो सके मतलब पानी में भी यह नहीं गोलेगा इसके अंदर की ink और यह help me capsule इस तरह से इसमें एक hook लगा दिया है ताकि water इसके अंदर भी न जाए अब इस help me capsule को क्या करते हैं इस thread में या थागे में पिरो देते हैं और पिरो करके जो old हैं बुचोर के हैं जो अपना नाम नहीं बता पाते हैं उनको यह हम पहना देते हैं जब आपको कभी ऐसा capsule पहने कोई बैकती दिखे तो आप क्या करेंगे इसके rat जो है cap इसको नीचे से ख खोल कर यह address tag निकाल लेंगे इस address tag को पढ़ने के बाद आप डिये हुए जो नंबर से उन पर क्या करेंगे फोल करेंगे तो इस तरह से आप एक लोगों की सहायता कर सकते हैं और किसी को गुमने से बचा सकते हैं आप यह experiment कि बुद्र को पर्टिकुलर जो लोग कि अपना परीच2017 बताने वे नाम बताने मोबायल नम्बर बताने में या जो एक तम चोटे बच्छे होते हैं वह missing हो जाते ही कही मेले में कही आप मार्केट प्लेसे में उनको आप पहना सकते हैं तो ुस तरह से आप इसको पहना पह कर लेंगे अब यह हमेशा इनके कले भी बना रहेगा और कभी भी अगर यह मिस्स होते हैं तो कोई भी जानकर वेखती इस कैप्सूल को खुलेगा इससे स्लिप निकालेगा और डिये वे नंबर्स पर कॉंटेक्ट कर लेगा उसमें आधार नंबर इमेल आईडी और करीप करना चाहरा था लेकिन वह कहते हैं कि जब तक अपने उपर चोड नी पहुंचती तब तक हम सजाग नी होते हैं तो लास्त नाइट में I lost my mom in marketplace and I was unable to find out even she was not telling her number phone number and something so I think this device is best useful for old persons and children thank you so much for watching this video